Hello guys, welcome back to the channel. Yes, जो आपने थंबनेल और टाइटल में पढ़ा है उसी के बारे में आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं, जो कि है nothing phone one. Nothing phone one ये एग्जैक्ट नेम हो सकता है या नहीं, पता नहीं, हो भी सकता है या नहीं भी। तो देखते हैं आज इस स्मार्टफोन के बारे में। अगर आपको नहीं पता है ये स्मार्टफोन कौन से कंपनी का है तो आपको इसके बारे में पूरा डिटेल्स ये वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। चलिए फटाफट से चलते हैं हमारे डेस्कटॉप के ऊपर, और जो आर्टिकल मेरे सामने आया उससे ये कंफर्म हो जाता है कि nothing की तरफ से आपको एक स्मार्टफोन देखने को मिल सकता है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्मार्टफोन हो सकता है। क्यों हो सकता है उसके बारे में भी डिटेल में बात करते हैं। चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि गाइस आपको मैंने बताया कि nothing की तरफ से nothing phone 1 जो है वो बहुत ही जल्दी launch हो सकता है, और ये आर्टिकल का ऐसा कहना है कि ये जो है वो बहुत टाइम बाद launch नहीं होने वाला है, ये अप्रैल मंथ में ही आपको देखने को मिल सकता है। तो चलिए फटाफट से डेस्कटॉप के ऊपर, जैसे कि अभी आप देख सकते हो हम लोग डेस्कटॉप के ऊपर आ गए हैं और गिज चाइना जो है वो वेबसाइट मैंने ओपन कर दिया। हालांकि टेक क्रंच ने इसके बारे में पूरा डिटेल में बताया हुआ है, ये आर्टिकल में मेंशन किया हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है, देख सकते हो आप, according to TechCrunch the consumer technology and brand Nothing जो है जो launch किया था वन प्लस के को फाउंडर ने कार्ल पाई जिनका नाम है, जो nothing ear 1 है वो launch करने के बाद में स्मार्टफोन भी जो है launch कर सकते हो। और इमेज भी आप देख सकते हो, जो डिज़ाइन फिलोसॉफी उन लोग ने nothing ear 1 ईयरबड्स में यूज़ किया है वही सेम डिज़ाइन यहाँ पे ये स्मार्टफोन में देखने को मिल सकती है। और भी क्या चीज़ें ये आर्टिकल में मेंशन किया हुआ है वो भी आपको मैं बता देता हूँ। जैसे मैंने आपको इंट्रो में बताया कि ये बहुत सारा टाइम के बाद launch नहीं होने वाला है, ये as early as April of this year मतलब 2022 ये चल रहा है। ये आर्टिकल भी 2022 का है, फोर्थ मार्च का है। तो यही ईयर में अप्रैल में, अभी ये मार्च चल रहा है जिस टाइम मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो अगले महीने ही आपको ये स्मार्टफोन nothing की तरफ से देखने को मिल सकता है। और इसमें जो डिज़ाइन फिलोसॉफी है आप देख सकते हो, जो चार्जिंग कॉइल है मतलब इसके अंदर वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलने वाला है। और, और भी बहुत सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट इसमें होने वाले हैं जो कि आपने nothing ear 1 ईयरबड्स में देखने को मिला था। ये जो डिज़ाइन लैंग्वेज है इसको ट्रांसपेरेंट एलिमेंट्स के नाम से वो लोग बोल सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पे लिखा हुआ है कि एसेंशियल ब्रांड जो है, अगर आपको नहीं पता है एसेंशियल क्या है, ये एक ब्रांड है जिसके साथ टाई अप करके nothing जो है स्मार्टफोन मैन्युफैक्चर करने वाले हैं। और एसेंशियल जो है वो फाउंड किया था एंडी रूबिन ने, जिसको फादर ऑफ एंड्रॉयड के नाम से भी जाना जाता है। इसके साथ साथ nothing ने जो है वो क्वालकॉम के साथ में भी एग्रीमेंट किया हुआ है बहुत पहले से। तो आपको ये डेफिनेटली कंफर्म मैं बता सकता हूँ कि nothing smartphone जो launch होगा वो स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के साथ में ही launch कर सकते हैं, पर स्नैपड्रैगन के कौन से लाइनअप के प्रोसेसर्स इसमें डालने वाले हैं वो अभी तक कुछ भी कंफर्म नहीं है या मेंशन नहीं किया हुआ है। अगर फ्लैगशिप स्नैपड्रैगन प्रोसेसर की बात करें तो रिसेंटली स्नैपड्रैगन में एट जनरेशन वन जो है वो उन लोग का फ्लैगशिप प्रोसेसर है। पर आपको जैसे पता है कि स्नैपड्रैगन के जो ट्रिपल एट वाला प्रोसेसर था और स्नैपड्रैगन एट जनरेशन वन वाला जो प्रोसेसर है उसमें हीटिंग इश्यू जो है वो देखने को मिलता है। जो बेस्ट प्रोसेसर 800 सीरीज़ में स्नैपड्रैगन में लेटेस्ट में launch किया हुआ है वो 870 है और वो जो भी फ़ोन्स में यूज़ किया है वो काफ़ी स्टेबल परफॉर्मेंस जो है दे रहा है। तो हो सकता है कि nothing ब्रांड जो है वो भी 870 प्रोसेसर के साथ में जा सकते हैं या फिर क्वालकॉम के साथ में टाइप करके एक स्पेशल प्रोसेसर भी इसके साथ वो लोग डेवलप कर सकते हैं, या फिर एक अपग्रेडेड वर्जन ऑफ 870 स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है वो भी इसके अंदर आपको देखने को मिल सकता है। पर आर्टिकल में ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ है कि कौन सा प्रोसेसर के साथ में ये nothing ब्रांड जो है अपने स्मार्टफोन को लेके आ सकता है। ऑल्सो यहाँ पे ये भी मेंशन किया हुआ है कि nothing जो है जैसे सारे बाकी के स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर है वो नॉर्मली स्मार्टफोन जो है एकदम मोनोटोनस जैसे सब लोग बना रहे हैं वैसे बनाने वाले हैं, पर nothing जो है वो कुछ स्पेशल चीज़ यहाँ पे लेके आ सकता है। जैसे कि आपको पता ही है इनके को फाउंडर जो है वो कार्ल पाई है और कार्ल पाई ने वन प्लस ला के कितना जो मार्केट है इस मोबाइल मार्केट जो है उसको हिला दिया था। तो उसी तरह nothing में भी आपको कुछ चीज़ें देखने को मिल सकती है। मेरे हिसाब से अगर इनको कुछ अलग से करना है तो ऑब्वियसली डिज़ाइन तो इसमें अलग से है, प्लस सॉफ्टवेयर में भी अगर ये काम करते हैं जैसे वन प्लस के सॉफ्टवेयर में इन लोगों ने काम किया था। और रिसेंटली अगर बात करें तो मोटोरोला का मोटो एज थर्टी प्रो जो है वो जैसे स्टॉक एंड्रॉयड के साथ में आता है। मतलब अगर पिक्सल सिक्स के बाद में अगर कोई स्मार्टफोन बेस्ट आज के टाइम में आप बाय कर सकते हो तो वो है मोटोरोला का एज थर्टी प्रो, जो कि स्टॉक एंड्रॉयड के साथ में और मोटोरोला के यूनिक फीचर्स के साथ में आता है। वैसे टाइप का अगर कुछ यहाँ पे nothing ब्रांड के साथ होता है या nothing smartphone के साथ में होता है तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है और काफ़ी देखने वाली चीज़ होने वाली है। मतलब प्राइस के साथ में, डिज़ाइन के साथ में और परफॉर्मेंस के साथ में ये काफ़ी वैल्यूएबल फ़ोन या प्राइस टू परफॉर्मेंस वाला फ़ोन हो सकता है। जैसे आपको पता ही है वन प्लस ने जब एंटर किया था मार्केट में तो जो twenty five thousand, twenty two thousand के सेगमेंट में एंटर किया था तब वो एकदम फ्लैगशिप किलर कहा जाता था। नाम के हिसाब से ही वो स्मार्टफोन आपको प्राइस टू परफॉर्मेंस देता था। तो वैसे ही चीज़ आपको यहाँ पे nothing के साथ में भी देखने को मिल सकती है। प्राइस के बारे में यहाँ पे कुछ भी मेंशन नहीं किया हुआ है। मेरे अनुमान के हिसाब से अगर ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड या थर्टी थाउजेंड के बीच में, twenty five to thirty thousand के बीच में लाते हैं तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ होगा।
और अगर 25 के नीचे लाते हैं तो ये एग्रेसिव प्राइसिंग हो जाएगा, और 30 के ऊपर भी लाते हैं तो भी काफ़ी एक डिमांडिंग स्मार्टफोन हो सकता है अगर स्पेक्स एंड परफॉर्मेंस इसके अच्छे हो तो। मतलब फ्लैगशिप लेवल के प्रोसेसर के साथ में अगर ये आता है और यूनिक फीचर्स के साथ में आता है और डिज़ाइन जो है ये ऐसे टाइप के लेके आते हैं तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होने वाली है ये स्मार्टफोन के साथ में। तो यहाँ पे ये भी मेंशन किया हुआ है कि इसका नाम जो है मोस्ट प्रोबेबली nothing phone 1 हो सकता है। जैसे उन लोगों ने ईयरबड्स का नाम nothing ear 1 रखा हुआ है वैसे इसका भी हो सकता है, पर कंपनी की तरफ से अभी तक ऐसे कुछ भी क्लियरली मेंशन नहीं किया हुआ है। जो भी आ जाएगा डेफिनेटली आपको उसके बारे में मैं अपडेट ये चैनल पे देते रहूँगा। यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी जो है वो डेफिनेटली या 100% इसमें होने वाली है, जिसके अंदर आपको इंटरनल्स दिखाई देंगे, स्पेशली आपको बैटरी दिखाई देगी, मदरबोर्ड स्ट्रक्चर दिखाई देगा, वायरलेस चार्जिंग का जो कॉइल है वो दिखाई देगा, जो कि अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। ऑल्सो ऐसे कहा भी जा रहा है कि ब्रांड नेम जो रहेगा इसका वो असेंशियल हो सकता है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि फादर ऑफ एंड्रॉयड एसेंशियल को माना जाता है, तो असेंशियल के साथ में मिलके nothing जो है ये स्मार्टफोन डेवलप कर रहा है, तो इसका ब्रांड नेम एसेंशियल हो सकता है। पर जो मॉडल का नाम जो है nothing ear 1 जैसे था वैसे nothing phone 1 हो सकता है। तो यही चीज़ जो है वो आपको मेरे को बताना था आज की इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कर देना। 100 लाइक्स का एम हर वीडियो को रखते हैं तो ये वीडियो को भी रखा हुआ है तो उसको भी कंप्लीट कर देना। और अगर आप कोई स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हो और यूनिक और प्राइस टू परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन अगर आप लेना चाहते हो तो थोड़ा सा वेट कर लो, क्योंकि अप्रैल मंथ के एंड तक आपको ये देखने को मिल सकता है, स्टार्टिंग में भी मिल सकता है, कोई आइडिया नहीं है क्या प्रोसेस इन लोग का चल रहा है। जैसे जैसे जो भी अपडेट आते रहेगा वो मैं आपको अपडेट करते रहूँगा। बाकी नए हो चैनल पे और टेक रिलेटेड कंटेंट में आप इंटरेस्ट रखते हो तो मैं ये चैनल पे उसके बारे में वीडियोस बनाते रहता हूँ। पीसी टेक हो, मोबाइल टेक हो या एसेसरीज हो, बहुत सारी चीज़ जो भी इंटरेस्टिंग मेरे को टेक रिलेटेड लगती है वो मैं यहाँ पे शेयर करते रहता हूँ। तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। अगर यूट्यूब पे देख रहे हो तो बेल आइकन क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। अगर फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पे देख रहे हो तो फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलना, और लाइक तो सारे वीडियोज़ को बनता है अगर वीडियोज़ पसंद आता है। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी मैं मिलूंगा आपको अगले और एक्साइटिंग वीडियोज़ में। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।